बीएसपी से आए पूर्व बाहुबली विधायक को बीजेपी ने आखिरकार निकाल दिया है। कौन है वो बाहुबली और क्यों निकाला है, हम आपको बताएंगे। हम आपको यह भी बताएंगे कि संजय सिंह पर एफआईआर क्यों की गई है और किसने कराई है, यह भी जानिए। और साथ-साथ यह भी देखिए कि अखिलेश यादव ने पिछड़ों के आरक्षण के सवाल पर संसद में क्या कहा है। नमस्कार, मैं हूं कुमार अभिषेक, आप देख रहे हैं UP Tak और हम हाजिर हैं अपना न्यूज शो Aaj Ka UP लेकर। अब खबरें विस्तार से। काफी हंगामे के बाद आज बीजेपी की एक प्रेस रिलीज आई। उत्तर प्रदेश बीजेपी के दो लाइन के इस प्रेस रिलीज में, हालांकि प्रेस रिलीज में कई लाइनें, कई शब्द गलत भी लिखे थे, लेकिन इस प्रेस रिलीज में यह लिखा गया कि जितेंद्र सिंह बबलू को पार्टी की सदस्यता से बाहर किया जाता है। यानी कि वो जितेंद्र सिंह बबलू जिन्हें पूरे फैनफेयर के साथ 6 अगस्त को बीजेपी ने पार्टी कार्यालय में जिन्हें सदस्यता दिलाई थी, ऐसी कौन सी नौबत आन पड़ी कि महज एक हफ्ते के भीतर ही उन्हें पार्टी से निकाल दिया। जितेंद्र सिंह बबलू हैं कौन, यह भी जान लीजिए। जितेंद्र सिंह बबलू बीकापुर फैजाबाद के पूर्व विधायक हैं, बाहुबली माने जाते रहे हैं। बसपा के दौर में उस इलाके में इनकी तूती भी बोलती थी, लेकिन जब से उन्होंने बीजेपी ज्वाइन किया था तब से ही हंगामा मच गया था। अब हंगामा क्यों, यह भी जान लीजिए। दरअसल बीएसपी के इस विधायक पर रीता बहुगुणा जोशी का मकान जलाने का एक आरोप था। 2009 में इन पर आरोप था कि एक भीड़ को उकसाकर रीता बहुगुणा जोशी, जो कि तत्कालीन कांग्रेस की बड़ी नेता थीं, उनके घर को जलाने का प्रयास किया गया था और यह मामला सीबीसीआईडी के पास चल रहा था। लेकिन बिना रीता बहुगुणा जोशी को कॉन्फिडेंस में लिए हुए बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष के कार्यक्रम में बाकायदा जितेंद्र सिंह बबलू को भाजपा की सदस्यता दिला दी गई और उसके बाद से ही यह मामला तूल पकड़ चुका था। सबसे पहले सुनिए कि जब मामला तूल पकड़ा तो अध्यक्ष ने क्या कहा और अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने आज तक के कार्यक्रम पंचायत में यह साफ कहा था कि जो रीता बहुगुणा जोशी चाहेंगी वही होगा। पहले सुनिए क्या कहा था स्वतंत्र देव सिंह ने।
क्या है, जिले से सूचना ली जाती है, क्षेत्र से सूचना ली जाती है और सभी से सूचना लेने के बाद ज्वाइनिंग होता है, सीधे नीचे से रिपोर्ट ली जाती है। रीता जी का कल फोन आया था, बातचीत हुई थी, हम कि आप आइए, यदि ऐसी कोई घटना है तो विचार किया जाएगा। एक बार देखते पहले एक बार बैठते हैं, एक एक बार आने दीजिए, एक बार आकर बैठकर चर्चा करते हैं।
हटा देंगे आप जितेंद्र सिंह को? वो तो बहुत नाराज हैं।
दरअसल बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष पर दबाव काफी ज्यादा था, क्योंकि बिना जानकारी के, बिना सीनियर नेताओं को कॉन्फिडेंस में लिए हुए जितेंद्र सिंह बबलू को बीजेपी की सदस्यता दे दी गई थी। और जिस दिन ये सदस्यता दी गई उसी दिन रीता बहुगुणा जोशी ने इस पर सवाल उठाए थे। सुनिए उस दिन रीता बहुगुणा जोशी ने क्या कहा था।
इस समाचार को देखकर मैं स्तब्ध हूँ, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे से याद है कि जुलाई 2009 में जब मेरा घर जलाया गया था लखनऊ में, तो उस घर में को जलाने में अगुवाई करने वाले जितेंद्र सिंह बबलू थे और जब जांच हुई तो उसमें आरोपी पाए गए और उनके ऊपर आरोप आरोप फ्रेम भी हो चुके हैं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि उन्होंने पार्टी को हमारे गफलत में रखा, इन्होंने सच्चाई उनको नहीं बताई और इसलिए और पार्टी ज्वाइन कर ली। भारतीय जनता पार्टी के दरवाजे सबके लिए खुले रहते हैं, पर मुझे पूर्ण विश्वास है कि अध्यक्ष जी को ये जानकारी नहीं रही होगी कि इनका एक आपराधिक बैकग्राउंड है, खासतौर से मेरे घर जलाने में ये आरोपित हैं। इस संदर्भ में मैं प्रदेश अध्यक्ष जी से और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से बात करूंगी और अपील करूंगी उनसे कि वे उनकी सदस्यता को भंग करें, समाप्त करें।
रीता बहुगुणा जोशी का ये बयान जब आया उसके बाद हड़कंप मचा था और बीजेपी के कई नेता रीता बहुगुणा जोशी के साथ इस मुद्दे पर खड़े थे कि वो शख्स जिसने कभी रीता बहुगुणा जोशी का घर जलाने की कोशिश की गई, आखिर उसे सदस्यता क्यों दिलाई गई। और यही बात आज तक के पंचायत में लक्ष्मीकांत वाजपेयी, जो कि सीनियर बीजेपी के नेता हैं, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, उन्होंने भी इस पर आपत्ति जताई थी। इन तीनों बयानों के बाद यह साफ था कि आज न कल जितेंद्र सिंह बबलू की विदाई पार्टी से तय है और वही हुआ। और आज इस दो लाइन के इस प्रेस रिलीज से साफ हो गया कि जितेंद्र सिंह बबलू को पार्टी से बाहर कर दिया गया। लेकिन पार्टी गाहे बगाहे ऐसी किरकिरी कराती रहती है और इसमें बीजेपी आगे पीछे भी शायद नहीं देखती। और यही वजह है कि एक हफ्ते के भीतर जिस नेता को बाइज्जत लाए थे उसे एक तरीके से बेइज्जत करके निकाल दिया गया। और अब दूसरी खबर यह है कि संजय सिंह, जो कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद हैं और उत्तर प्रदेश के आम आदमी पार्टी के प्रभारी हैं, उन पर आज बीजेपी के विधायक, हरैया से विधायक हैं अजय सिंह, उन्होंने हजरतगंज के थाने में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई। दरअसल दो दिन पहले संजय सिंह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरकार के मंत्री और सरकार के प्रशासन पर नल जल योजना में पाइप घोटाले का बड़ा आरोप लगाया था और साथ-साथ उसमें करोड़ों रुपए के लेन देन की बात कही थी। बात यहीं तक नहीं रुकी थी, उन्होंने अजय सिंह को कोट करके कहा था कि विधायक अजय सिंह ने इस मामले में जो बयान दिया है वो अपने आप में विस्फोटक है और उन्होंने सरकार के खिलाफ बयान दिया। और आज अजय सिंह संजय सिंह के खिलाफ थाना हजरतगंज पहुंचकर उन्होंने एफआईआर दर्ज करा दी। दरअसल अजय सिंह का कहना है कि संजय सिंह ने उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर अपने तरीके से पार्टी के खिलाफ ही पेश किया और यही वो वजह है जिसके लिए वो उनके खिलाफ मामला दर्ज कराने आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि उन्होंने जो भी बातें कही थी वो पिछली सरकार के बारे में कहा था, लेकिन उसे संजय सिंह ने इस सरकार के बारे में जोड़कर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता दिया। और जब बीजेपी पर सवाल उठे तो आज बीजेपी विधायक ने संजय सिंह के खिलाफ एफआईआर कर दी। ये तस्वीरें दिखा रही हैं कि ये एफआईआर करने आज विधायक बीजेपी के अजय सिंह थाने पहुंचे थे। और आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में पिछड़ों की राजनीति गरमा रही है। संसद ने जिस तरीके से राज्यों को ये अधिकार दे दिया है कि अब राज्य ये तय कर सकेंगे कि पिछड़ी जातियों की सूची में कौन-कौन सी जातियां आएंगी, किन नई जातियों को उन्हें जोड़ना है, जो अधिकार पहले केंद्र के पास थे अब वो राज्य सरकार के पास होंगे। इसके साथ ही राज्य पिछड़ा आयोग ने उनचालीस नई जातियों की सूची तैयार कर ली है उत्तर प्रदेश में, जो कि जल्द ही उत्तर प्रदेश में पिछड़ी जातियों की सूची में शामिल हो सकता है। हालांकि इस पर पूरी रिपोर्ट अभी आनी बाकी है, सरकार को सौंपा जाना बाकी है, लेकिन उनचालीस जातियों की लिस्ट तैयार है। उधर आज अखिलेश यादव ने संसद में इन्हीं मुद्दों पर एक बयान दिया है। अखिलेश यादव ने कहा कि वो सरकार के साथ इस मुद्दे पर हैं और समर्थन करते हैं कि आखिरकार सरकार ने वो हक राज्यों को दिया जिसकी मांग सालों से उठ रही थी, लेकिन अखिलेश यादव ने कहा कि जो 50% आरक्षण का कैप है इसे खत्म किया जाना चाहिए, यानी कि राज्य सरकारों को जातियों को चुनने का तो अधिकार हो ही, अब साथ-साथ आरक्षण कितना हो, 50% से कितना ज्यादा हो, ये भी अब खोल दिया जाना चाहिए। यानी कि सरकारें, राज्य सरकारें ये तय करें कि 50% से भी ज्यादा आरक्षण वो दे सकते हैं। साथ-साथ अखिलेश यादव ने यह भी कहा कि जल्द से जल्द जातीय जनगणना होनी चाहिए और अगर सरकार नहीं कराती है तो उनकी सरकार आएगी तो वो राज्य में जातीय जनगणना कराएंगे। तो ये था Aaj Ka UP. हम फिर हाजिर होंगे, लेकिन जाते-जाते आपको बता दें कि 2022 चुनाव के पहले हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे स्पेशल कवरेज, विशेष इंटरव्यूज, लगातार आपके लिए कॉन्क्लेव लाएंगे और ये सब कुछ होगा UP Tak पर और UP Tak के खास कार्यक्रम यूपी किसका में। नमस्कार।